ये सारे के सारे मौसेरे भाई आपस में मिलकर अपने अपने परिवार को बचाने और भ्रष्टाचार को छुपाने के लिए जनता के बीच में निरंतर भ्रम फैलाने का प्रयास कर रहे हैं। विगत कई महीनों से कभी किसी मुद्दे का सहारा लेकर, कभी किसी मुद्दे का सहारा लेकर वो ऐसा शोर शराबा बनाना चाहते हैं जिसमें सच को या तो दबाया जा सके या झुठलाया जा सके। परंतु जो जो भिन्न भिन्न स्तरों पर जांच की प्रक्रियाएं आगे बढ़ रही हैं और भिन्न भिन्न जगहों पर मीडिया के माध्यम से पब्लिक डोमेन में जानकारियां आ रही हैं, तो उसके साथ उन लोगों के ये सारे दावे खोखले साबित होते जा रहे हैं और भ्रष्टाचार का कठोर यथार्थ जनता के सामने आ रहा है। इसी शोर शराबे में कई बार दिल्ली को शराब में डुबो देने वाले लोग बच के निकलने का प्रयास कर रहे हैं, मगर हम विषय को डाइवर्ट नहीं होने देना चाहते, इसलिए हम उस विषय के ऊपर पुनः जनता का ध्यान आकृष्ट करना चाहते हैं, यानी उसका फोकस बना के रखना चाहते हैं। अब पिछले एक दो दिन में जो जानकारियां आई हैं, जो पब्लिक डोमेन में आई हैं कि पूछताछ के दौरान स्वयं दिल्ली सरकार के पदों पर बैठे हुए लोग इस शराब के घोटाले में सक्रिय भूमिका निभा रहे लोग और मनीष सिसोदिया जी के जो सचिव रहे हुए लोग, उन सब के संदर्भ से जो तथ्य सामने आए हैं वो उन चीजों को अब पुख्ता कर रहे हैं जिसे वो लोग सिर्फ आरोप सिद्ध करने का प्रयास कर रहे थे। उदाहरण के लिए कि जो टेक्निकल कमेटी थी उसने यह संस्तुति की थी कि होलसेल यानी थोक विक्रय का अधिकार सिर्फ सरकार के पास रहेगा, यह प्राइवेट को नहीं दिया जाएगा। दूसरा, जो प्राइवेट को यानी रिटेलर जो दिया जाएगा था तो वो प्रकारांतर से सरकार के ही राजस्व में बढ़ना था। परंतु ये तीनों निर्णय बदल दिए गए बगैर किसी वैधानिक प्रक्रिया के। और अब यह समाचार आए हैं कि जब 2021 में मार्च के महीने के मध्य में यह निर्णय बदले गए तो यह निर्णय श्री अरविंद केजरीवाल जी के घर पर हुआ।
और उसमें दिल्ली सरकार के पूर्व मंत्री सत्येंद्र जैन जी भी उपस्थित थे। यानी अब जिसे वो आरोप कह रहे थे, न सिर्फ वो तथ्यों के साथ पुख्ता होता नजर आ रहा है, बल्कि साथ ही यह भी आ रहा है कि यह सारी की सारी जानकारी मुख्यमंत्री, दिल्ली के मुख्यमंत्री श्री अरविंद केजरीवाल जी की संज्ञान में ही नहीं थी, बल्कि उन्हीं के स्थान पर यह हो रहा था। तो अब किसी भी प्रकार के बचाव का स्कोप आम आदमी पार्टी के लोगों के पास दिखाई नहीं पड़ता है। और इतना ही नहीं, दिल्ली सरकार का जो आबकारी विभाग है उसने यह नोटिस दिया था कि 200 से अधिक जो लिकर शॉप्स हैं नॉन कंफर्मिंग एरियाज में, वो इलीगल हैं, गलत हैं और वह कैंसिल हो सकती हैं। परंतु इसके बावजूद नियम कानून को ताक में रखकर वह दोबारा से वो फिर भी अलॉट कर दी गई और यह निर्णय भी उनके सर्वोच्च नेता के संज्ञान से हुआ। तो अब जिसे वो अपनी कट्टरता कहने का प्रयास कर रहे थे, अब मुझे लगता है इस कट्टरता को जितना भी वो कहने का प्रयास करते रहें, अब सच उनके क्रमशः दांत खट्टे करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। और इतना ही नहीं, जो इस विषय में एक मुख्य आरोपी हैं, उसने आम आदमी पार्टी के राज्यसभा में सांसद महोदय संजय सिंह जी के रेफरेंस देते हुए यह कहा है कि उन्होंने भी उनसे बुलाकर कहा और चुनाव के लिए वांछित धन की व्यवस्था करने का आग्रह किया और इसके बदले में उन्होंने कुछ शर्त रखी कि अगर यह नीतिगत निर्णय में परिवर्तन हो जाए तो यह व्यवस्था हो जाएगी। और अब वह तथ्य समा प्रकाश में आ रहे हैं कि वो परिवर्तन हो भी गया। Then यानी जो नीतिगत परिवर्तन की अपेक्षा थी वो हो भी गया। तो ये पुनः दिखाई पड़ रहा है कि अब किसी एक नेता की बात नहीं है, किसी एक मंत्री की बात नहीं है जिससे पिंड छुड़ा लेंगे। मुझे लग रहा है कि जो अपने को कट्टर ईमानदार कहते थे वो तो अब झूठों के सरदार नजर आ रहे हैं। अब स्थिति यह है, वो एक सूरदास जी की पंक्ति है ना कि एक हुतो समझाइए आके कूपही में ही भांग पड़ी है। अगर एक व्यक्ति हो तो वैसे होली का सीजन तो निकल चुका है, पर ऐसा प्रतीत होता है कि आम आदमी पार्टी उस कुएं का पानी पी रही है जिसमें पूरे कुएं में भांग पड़ी हुई है। तो इसलिए इन्होंने जिस प्रकार से सच को छुपाने और डाइवर्ट करने का प्रयास किया है, मगर हकीकत में जो तथ्य सामने आ रहे हैं उससे इनका असली चेहरा उजागर होता चला जा रहा है और मुखौटा उतरता चला जा रहा है। और मुझे ऐसा लगता है कि 10 वर्ष के इतने कम अंतराल में पूरे भारत की राजनीति में किसी भी राजनीतिक दल के चाल, चिंतन, चेहरे, चरित्र में इतना बड़ा बदलाव नहीं आया होगा या इतना बड़ा अधःपतन नहीं दिखाई पड़ा होगा जितना अपने को नई राजनीति के स्वयंभू उद्घोषक बनकर, यानी self proclaimed one and only champions of new politics बनकर जो पार्टी आई थी, उसने जितनी नए नए प्रकार के रंग रूप बदलने, बदलते हुए अपने मूल्यों में परिवर्तन दिखाया है, ऐसा भारत की राजनीति में कभी देखने को नहीं मिला। तो अंत में हम सिर्फ यह कहना चाहते हैं कि विपक्ष और विपक्षी दल एक कभी एक कभी किसी दूसरे मुद्दे का बहाना लेकर कितना भी डाइवर्ट करना चाहें, जनता उनसे सीधे सीधे उनके द्वारा किए गए भ्रष्टाचार का जवाब मांग रही है और दिल्ली की युवा पीढ़ी के साथ, उसके भविष्य के साथ किए गए खिलवाड़ का जवाब मांग रही है। धन्यवाद।
सर, मेरा एक सवाल है कि जैसे आपने का जो आरोप थे वो सत्यापित होते जा रहे हैं, तो क्या भारतीय जनता पार्टी ये देख पा रही है कि अरविंद केजरीवाल भी सलाखों के पीछे होंगे आने वाले समय में?
देखिए, आरोप सत्यापित होते जा रहे हैं और उसके अनुसार जो भी विधि सम्मत कार्रवाई होगी वो व्यवस्था के अनुसार होती चली जाएगी। अब ये तो जिसने जो जो किया है उसे पता होगा कि वो कितना बेदाग होके निकलेगा या कितना दागदार होके फंसेगा।
Sudhanshu sir, uh, Mohit from Times Now. Now, आपने बोला कि सर कि the, how the opposition parties are protesting and they have been protesting in the parliament as well, and the parliament is not about allowed to function. Now today also the Congress leaders are coming out. They are saying that earlier Rahul Gandhi made a statement that mics are being turned off. Now today we see that various Congress leaders are coming out and they are saying that even the Sansad TV has been muted. So again they have mounted attack on the BJP. How do you respond to it, sir?
Uh, I just want to again re-emphasize that they are trying to divert the attention from the core issue of corruption. I want an answer. Can any of the political party claim that they were having no charges of corruption before 2014? Whether it is the case with the Samajwadi Party? No. BSP? No. DMK? No. All were facing charges since 2 decades. RJD? From 1997, Lalu Prasad Yadav ji has gone jail.
And not only this, Congress party. When was the first this National Herald case registered? October 2013. When so many cases of charges. Forget about this. UPA 1, UPA 2 regime, CWG, 2G and others. Sri P.V. Narasimha Rao became the first prime minister who has to uh, stand in the court for trial on the charges of corruption. Sri Rajiv Gandhi ji, late Sri Rajiv Gandhi ji was the first prime minister who was directly indicted, his name directly indicted in the matter of corruption. And they are talking about putting a blame on Bharatiya Janata Party and others. I think these are the parties which are having a characteristic tendency for corruption. They have institutionalized corruption and now they are facing the true investigation, and that's why they are trying to divert investigation or intimidate the agencies.
Sir, आपने बताया कि केजरीवाल के घर पे मीटिंग हुई थी जिसमें सत्येंद्र जैन भी थे, तो थोड़ा बताइए किस मुद्दे को लेकर मीटिंग हुई थी और क्या बातें हुई?
हमने नहीं बताया है, ये तो अब लोगों की जानकारी में आया है, ये पब्लिक डोमेन में है कि जब नीतिगत निर्णय जो टेक्निकल कमेटी ने तय किए थे, उन टेक्निकली उन्हीं पॉइंट्स को फॉलो करके निर्णय होना चाहिए था, वो न करके उसको बदलने का जो निर्णय हुआ वो उनके घर पर हुआ। इसका अर्थ यह हुआ, या तो वो इस विषय को दिखा दें कि सरकार के द्वारा प्रदत्त किस अधिकार का प्रयोग करते हुए उन्होंने नियम या कानून के किस क्लॉज के तहत यह निर्णय बदल दिया, अगर उनके अधिकार में था। यदि नियमानुसार प्रक्रिया पूरी नहीं की और फिर बदल दिया, फिर तो उनका सारा का सारा दावा धराशायी हो जाएगा।
विशाल रिपब्लिक भारत से सर, मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल का कहना है कि प्रधानमंत्री मोदी पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि लगातार गलत केसेस में मनीष सिसोदिया को फंसाया जा रहा है और लंबे वक्त तक जेल में रखने का जो है वो प्लान है, तो ये देश के लिए काफी दुर्भाग्यपूर्ण है।
देखिए, पहले तो ये वो पार्टी है जो कहती थी कि आरोप लगते ही इस्तीफा दे देना चाहिए, जांच बाद में होनी चाहिए। तो आज वो माफी मांग लें, या तो कह दें कि हमारा वो स्टैंड गलत था, या वो कह दें हमारा स्टैंड बचकाना था। दूसरा, इस पार्टी की क्या क्रेडिबिलिटी कही जाए, वो अपनी मानसिकता से बोल रहे हैं। उन्होंने किस किस पे आरोप नहीं लगाए और किस किस से आके कोर्ट में माफी नहीं मांगी। हमारे नेताओं में अरुण जेटली जी से माफी मांगी, स्वर्गीय अरुण जेटली जी से, नितिन गडकरी जी से माफी मांगी, जहां तक मुझे ध्यान है कांग्रेस के नेताओं में कपिल सिब्बल जी से माफी मांगी और शायद विक्रमजीत सिंह मजीठिया से भी माफी मांगी थी। तो भाई उस पार्टी का क्या कैरेक्टर कहा जाए जो वो कहते हैं। अच्छा ये बताइए, आज तक उन्होंने क्या एक चीज बताइए जो कहा है वो कर दिया हो। मैं आप लोगों से एक प्रश्न छोड़ता हूं, फूड फॉर थॉट, कि जो कहा वो कर दिया क्या? अच्छा, टोपी लगाते थे जिसपे लिखा रहता था मुझे चाहिए जन लोकपाल, कहां है जन लोकपाल? दिल्ली में तो पूर्ण सरकार नहीं है, पंजाब में तो है ना।
दिल्ली में कहते हैं कि एंटी करप्शन ब्यूरो हमारे पास नहीं है, ठीक है, पंजाब में कितना भ्रष्टाचार उजागर कर दिया, एक साल हो गया ना सरकार का। तो उनके लिए एक ही लाइन है, पल भर में ये तोला है, पल भर में है माशा, कहते ये तमाशा है पर खुद है तमाशा।
देवेंद्र जी, देवेंद्र जी का प्रश्न है। देवेंद्र जी,
दो कांग्रेस के दो सवाल है। एक तो ये कि लोकसभा अध्यक्ष ने आज साइलेंस रखा, कांग्रेस पार्टी ये कह रही है कि राहुल गांधी को बोलने नहीं दिया जा रहा, ये कैसा लोकतंत्र है। दूसरी चीज कि वोट ऑफ thanks के दरमियान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नेहरू के सरनेम पे जो कुछ भी कहा था उसको उन लोगों ने माना है कि प्रिविलेज के खिलाफ है, अपमान किया गया है, डेरोगेटरी।
देखिए, किसी भी विषय के ऊपर किसी सांसद को कब बोलना है, क्या बोलना है, यह लोकसभा अध्यक्ष सदन की व्यवस्था को देखते हुए वह समय और व्यवस्था तय कर सकते हैं कि कैसे बोलना है। जहां तक जो आपने बात कही कि जो कांग्रेस ने बात कही है विशेषाधिकार समिति को देने का, तो यह विषय संसद की विशेषाधिकार समिति के समक्ष लंबित है। वो सरनेम वाली जो आपने बात कही ना, उसी के संदर्भ में। तो यह विषय, सरनेम का विषय संसद की विशेषाधिकार समिति के समक्ष लंबित है और एक ऐसे परिवार के विषय में है जो देश के ऊपर अपना सर्वाधिकार मानता था, तो मुझे लगता है उस पर टिप्पणी करना मेरे लिए अनाधिकार होगा।
मतलब वो इतने इतने दिन बाद कांग्रेस पार्टी को याद आया कि ये विशेषाधिकार है।
हाँ सर, मेरा एक प्रश्न है।
बहुत चीजें उनको देर देर में याद आ रही हैं।
जी अभिषेक जी,
सर, अगर बीजेपी जेसीबी का गठन करती है तो क्या राहुल गांधी माफी मांगेंगे?
किसका?
अगर बीजेपी जेसीबी का गठन करती है तो क्या राहुल गांधी माफी मांगेंगे?
आ, देखिए, दो विषय अलग अलग हैं। एक तो जब विषय की जांच सर्वोच्च न्यायालय कर रहा है, परंतु उसके बाद भी दूसरी जांच के लिए कहना दर्शाता है कि आप विषय को भटकाना चाह रहे हैं। और मैं यह भी कहना चाहता हूं, अच्छा ये बताइए, कल 200 सांसद गए, कहां गए? ईडी के पास। एक तरफ कहते हैं ईडी भरोसा नहीं है, सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं गए? Supreme court public interest litigation ले सकता है, जांच एजेंसी सीधे नहीं ले सकती। आपको पता है कि वहां पे तथ्य देंगे तो स्वीकार हो जाएगा, पर तथ्य तो है नहीं, तो इसलिए ऐसी जगह जाना है जहां डाइवर्ट करना है। अब रही बात जो माफी मांगने की, तो राहुल गांधी जी ने जो कार्य किया है वो जन जन के मन में उसने आक्रोश उत्पन्न किया है, जिसकी वजह से जनप्रतिनिधियों यानी सांसदों के मन में भी उतना ही तीखा आक्रोश है। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी ने भी आज उसकी अभिव्यक्ति की है। आज तक कोई ऐसा उदाहरण नहीं है जब भारत के किसी मुख्य विपक्षी दल के नेता ने जाकर विदेश में दूसरे देशों से प्रतिक्रिया मांगने की बात कही हो और उन्हें लोकतंत्र का रखवाला कहा हो। मैं राहुल गांधी जी को याद दिला देना चाहता हूं, 1977 में सत्ता से हटने के बाद शायद 1978 या 79 में इंदिरा जी भी गई थी लंदन।
उन्होंने भी कभी यह नहीं बोला था, जबकि शायद जहां तक मुझे ध्यान है वो जेल से बाहर निकलने के बाद गई थी। मगर अफसोस कि उन्होंने भारत की इस लोकतांत्रिक परंपरा के साथ और पूरे भारत का जो अपमान किया, इसके लिए उनको बिना शर्त माफी मांगनी चाहिए।
सर अभी आप सर सर अभी आप कह रहे थे कि ये बता दें कि अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली में क्या किया, कितने वादे पूरे किए।
जी अभिषेक।
तमाम जो अभी चुनावी राज्यों में जाके वो बात कर रहे हैं, वहां पर भी वो दिल्ली के स्कूल मॉडल की बात करते हैं, अच्छी स्वास्थ्य योजनाओं की बात करते हैं, फ्री बिजली की बात करते हैं और गुड गवर्नेंस की बात करते हैं। तो अभी भी तो सर वो उसी मुद्दों पर चल रहे हैं जिस पर आप लोग लगातार दिल्ली में उनको घेर रहे हैं और आप
तो इसीलिए तो दिल्ली के अलावा वो कहां कहां सक्सेसफुल हो पा रहे हैं। अब एक बात और देखिए, जैसे आपने कहा कि वो उस मॉडल की बात करते हैं, शिक्षा का कैसा सुंदर मॉडल है। ऐसा शिक्षा मंत्री आपको देश में देखने को नहीं मिला होगा जिसने नीति बनाई हुई एक बोतल के साथ एक बोतल फ्री, यानी बस्ते में बोतल छुपाने वाला शिक्षा मंत्री आपको पूरी दुनिया में सिर्फ यहां मिला होगा। और फिर उसके बाद यह भी कहे, उनके मुंह से अनायास कितना सच निकल गया था, कितना मुश्किल है न्यूयॉर्क टाइम्स अखबार में छपवाना, मतलब छपवाना निकल ही गया था ना मुंह से। और कितना सच बोलते हैं, कहते हैं कि न्यूयॉर्क टाइम्स सबसे बड़ा अखबार है, बोले थे ना। आपको पता अमेरिका का सबसे बड़ा अखबार कौन है? USA Today, New York Times नहीं है।
सर आज एलजी साहब आपको इसी मंच से मैं जैसे आपने क्रिटिसाइज किया या जो भी उनकी कमियां गिनाई, लेकिन आज एलजी साहब ने खड़े होकर सबसे पहले तो शायरी पढ़ी और शायरी पढ़ने के बाद उन्होंने कहा कि दिल्ली सरकार ने आठ सालों में बेहतरीन काम किया है, यहाँ तक कि चार परसेंट की जीडीपी भी बढ़ गई। ये एलजी साहब की तरफ से आज कहा गया।
ये
तमाम तमाम रुकावटों के बाद ये भी कहें।
मान्यवर, ये सरकार का बयान होता है। <laughs> तो इस समय वो कैबिनेट के द्वारा अनुमोदित बयान होता है। तो आप ये कहिए एलजी साहब ने सरकार का वक्तव्य पढ़ा है, बस इतना संशोधन कर रहा हूं आपके लिए।
नीरज जी, नीरज पांडे जी,
सर, एक सवाल और है।
सर, आपने कहा कि संजय सिंह भी का नाम इसमें है, तो क्या आप संजय सिंह को भी गिरफ्तार करने की मांग करेंगे?
अरे मैंने तो सिर्फ तथ्य रखा है, हम कोई मांग नहीं करते, मांगे वो लोग करते हैं। हम तो सिर्फ ये बता रहे हैं, यह तथ्य ये सिर्फ ये बताने के लिए है कि वहां कोनो अछूता नहीं है, यहां सभी ने पी और सबने है पिलाई, और इसीलिए सबके साथ दिख रही है कांग्रेस आई।
धन्यवाद।
धन्यवाद।